नमस्कार ओम नमस्षिवाय 18 सितंबर मतलब आज जिनका जनम दिन है उनको हार्दिक सुब कामनाय बधाय और सुब आसीश जिनका 18 सितंबर को जनम है या किसी भी महीने के 18 तारीक को जनम है उनका मुलांत 9 होगा और 9 को एक magical number या God's number भी कहते हैं क्योंकि 9 एक एक ऐसी संख्या है जिसमें अगर आप किसी भी संख्या से गुणा कड़ें और उसके बाद जो result आए उसको आप जोड़ दें तो आपको 9 ही मिलेगा आप सही मायनों में उत्सा और साहस के प्रती हैं मंगल ग्रहों में सेनापती माना जाता है अता आप सभाविक रूप से नेतित की छमता आप में पाई जाती है लेकिन आपको बुधिमान नहीं माना जा सकता मंगल ग्रह वाले काफी शासी होते हैं और चुकि 9 नंबर को मंगल संचालित करता है तो इसलिए आप मंगल ग्रह से प्रभावित होते हैं मंगल के मुलांक वाले चालाक और चंचल भी होते हैं आपको लड़ाई जगरों में भी विसेश आनन्द आता है आपको विचित्र सासिक व्यक्ति कहा जा सकता है या मुलांक घुमी पुत्र मंगल के अधिकार में रहता है आप बहत सासी हैं आपके सभाव में एक विसेश परकार की तीव्रता पाई जागती है आपके लिए सुब दिनांग 9, 18, 27 तथा ऐसे अंग जिनको जोडने से 9 आता है वो आपके लिए सुब है आपके लिए सुब अंग 1, 2, 5, 9, 27 और 22 है इसके अलावा ऐसे अंग जिनको जोडने से 9 आए वो भी आपके लिए सुब है तथा तीन-छो भी आपके लिए सुब अंख है आपके लिए सुब वर्स 2020-2030-2045 तथा ऐसे वर्स जिनको जोड़ने से अंख नौ आता है वो आपके लिए सुब वर्स है आपके लिए इस्क देव हनुमान जी और माता दुर्गा है अगर आप हनुमान जी की पूजा करें, हनुमान चालिशा का पाट करें या मादुरगा की जाप करें तो आपको सपलता मिलना निश्चित है आपके लिए सुब रंग लाल, केशरिया एवन पीला है अगर आप इन रंगों के वस्त्रों को धारन करते हैं तो या आपके लिए अच्छा है अगर आप इन वस्त्रों के को धारन नहीं भी करते हैं तो लाल, केशरिया या पीला रंग का रुमाल अपने पॉकेट में आप जरूर रखें आपकी लिए यह वर्ष राजनितिक व्यक्ति सफलता का स्वाद चक सकते हैं मित्रों स्वजनों के सहयोग मिलने से प्रसंता रहेगी आप अपनी सकती का सदुपयोग कर प्रगतिकी और अगरसर होंगे पारिवारिक विवाद सुल्चेंगे महत्पूर कार योजनाओ में भी सफलता मिलेंगी नौकरी में आ रही बाधाएं दूर होंगी स्वास्त भी ठीक रहेगा अधिकार छेत्र में वेत्ती संभव है धन्यवाद